न्यूजीलेंड के खिलाफ बंडे सीरीज में बुरी तरह से हारने के बाद भारतिय टीम के कप्तान शिकर दाउन पर लगा 5 साल का परतीबंद और 15 करोड रुपे का बड़ा जुर्माना दोस्तो अगर आप भी इस खबर को पूरा जानना चाते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना बिल्कुल न भूलें दोस्तो टी-20 विसकब 2023 के बाद भारतिय टीम नुजिलेंड के दोरे पर गई जापर टी-20 आइस मकाबलों में हर्दिक पंड्या ने भारतिय टीम की कमान समाली और हर्दिक पंड्या की कपतानी में भारतिय टीम ने टी-20 आइस चृंकला जीत ली इन ODIs में भारतिय टीम ने शिकरदवन को कप्तान बनाया था और शिकरदवन की कप्तानी में भारतिय टीम को ODIs सीरीज में हार का सामना करना पड़ा पहला मुकाबला न्यूजिलेंड के टीम ने जीत लिया और बाकी दोनों मुकाबले बारिश ने जीत लिये जिसके चलते न्यूजिलेंड ने इस सीरीज को एक जिरो से अपने नाम किया जिसके बाद शिकर दवन की काफी आलोचने हो रही हैं सभी का मानना है कि शिकर दवन ने खराब टीम सलेक्ट की थी जिसके चलते भारतिय टीम को ये ODI शीरीज हार नी पड़ी सभी का मानना था कि दीपक हुड़ा और इशपपनत में से किसी एक खिलाडी की जगए संदू सैंसर को टीम में खेलाना चाहिए था क्योंकि संदू सैंसर पिछले कुछ समय से ODI इसमें काफी बैतनी परदशन कर रहे हैं लेकिन भारतिय टीम के कप्तान शिकर दवन ने स्वालिया जवाब हो रहे हैं